नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप सब उम्मेद करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे से होंगे और आप सभी बहुत अच्छे से गार्डनिंग कर रहे होंगे मैं लीना स्वागत करती हूँ आपके अपने योट्यूब चैनल माई सिंपल होम गार्डन पर फ्रेंट्स आज की वीडियो में आपसे शेयर करने वाली 20 ऐसे फूलो वाले पौधे जो की भगवान जी को चड़ाये जाते हैं और ये सारी ही पौधे ऐसे हैं कि जो इजीली कटिंग से और सीट से ग्रो हो जाएंगे और अभी मानसुम सीजन चल रहा है तो इस सीजन में अगर इनकी हम कटिंग्स लगाते हैं तो बड़ी आसानी से ये पौधे लग जाएंगे और ये सारी ही फोदे ऐसे हैं जिने हम अपने गार्डन में आड़ करते हैं तो हमारी गार्डन की सुन्दरता को भी बढ़ाएंगे और हमारे घर को फूलों से भी भर देंगे तो चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं सबसे पहला है हिबिसकस जिसे जासवन गोड़ल भी बोलते हैं इसके फूल सभी देवे देवताव को चड़ाय जाते हैं इसके फूल शिवजी को माता दुरगा माता काली को बहुत ही ज़्यादा प्रिय है और गणेश जी को अगर 21 दिन तक इसके फूल चड़ाते है तो जो की सब्सक्राइब यस मैंने यह हमारे हैं तो अग्र आपके पास है कैसे भी मिल जाती है तो इसे आप अपने गार्डन में जरूर आड़का नेक्स है अपरा जिटा इसे से में यह 7 से मैं यह सिल्कों हैर और इसके फूल भी शिव जी को अति प्रिय है ऐसा माना जाता है कि इस फूल को अगर हम शिव जी को चढ़ाते है तो जिस भी कारे में हमें जीत चाहिए होती है तो हमें उस कारे में उस शेत्र में हमें जीत हासिल हो जाती है तो इस पौधे को भी आप इस स्पांसर में जरूर अ सबक्क रजय जादी है और इनैंड को सब़ते हैं सोर सबहर करें नंडा सबस्क्ताइड इन्हां नरसरी कमल्या, ₹ तो इने भी आप अपने गार्डन में एड़ कर सकते हो नेक्स्ट ए फ्रेंड्स बालसम जिसे गुल महंदी और मराथी में इसे तीवडी भी बोलते हैं और इसके फूल भी गनेश जी को चड़ाये जाते हैं और इसके भी फूल देखे कुछ-कुछ गुलाब के जैसे लगते ह और ये भी बहुत ही सारे कलर्ज में आते हैं तो इने भी आप सीट से अभी मॉन्सम सिएजन इसे आप सीट से ग्रो कर सकते हो और ये कटिंग से भी बहुत बालवरी लग जाते हैं तो इने भी आप अपने garden में add कर सकते हो ये भी seeds से इने easily grow किया जा सकता है अभी monsoon season चल रहा है तो इसके seeds आप अभी grow कर दीजिए और इने cutting से भी उगा सकते हो या फिर nursery में इनकी saplings भी मिल जाते है और बने बनाए पौदे भी आप लाकर अपने घर में इनहीं लगा सकते हो next है double chanini इसके भी flowers पूजा में बहुत ज़्यादा use होते है तो इने भी आप घर पर जरूर लगाईए ये मेरा ground में लगा है और ये cutting से भी बहुत easily लग जाता है अगर इसकी cutting से आपको कहीं से भी मिल जाते है तो आप इने cutting से grow करें या फिर इसका पौदा आप nursery से भी ला बहुत ही ज़्यादा इनके फूलों का यूज पूजा में होता है और डेली ये फूल पूजा में बहुत ज़्यादा use होते है तो इने भी आप जरूर एड़ करें और ये भी बहुत easily grow हो जाता है cutting से next है कानेर कानेर भी single petal और double petal में आता है और बहुत ही सारे colors में आता है pink, red, yellow, white तो इनकी भी flowers friends पूजा में use होते है इने भी भगवान जी को चड़ाया जाता है और ये जो पीला करनेर है friends ये शिव जी को बहुत ही ज़्यादा प्रिय है तो इने भी आप cutting से या फिर इसे नरसरी से लाके आप अपने घर में लगा सकते हो ये देखे friends मैंने इसे ये देखे cutting से grow किया है तो ये white color का है और ये देखे red color ये सारे ही मेरे कानेर्स की जो cutting है ये grow हो गई है next day friends सदा बहार इनके भी फूलों को भगवान जी को चड़ाया जाता है और ये देखे friends ये भी बहुत easily grow हो जाते है ये seeds से इन में फलिया बनती है तो इसके seeds नीचे गर जाते है तो कई सारे इसके plants तयार हो जाते है तो ये white color और pink color में आते है तो ये cutting से भी easily grow हो जाते है त और इनके फूलों में बहुत ही बढ़िया खुश्बू होती है ये पिले सफेद और लाल color में इसके flowers आते है ये देखे red color का cutting से मैंने लगाया है और ये yellow color का ये देखे cutting से भी बहुत easily grow हो जाते है तो आप भी इन इस monster में इनकी cutting से इसे grow कर ये next है friends कुंद जिसे कुंदा भी बोलते है इसमें सफेद color के flowers आते है और ये इन फूलों को भी भगवान जी पर चड़ाया जाता है तो इने भी आप इस monster में cutting से grow कर सकते हो ये देखे friends मैंने किती सारी cuttings लगा ली है और सारी cuttings देखे friends मेरी लग चुकी है सब में ये देखे new new shoots निकल रहे है तो ये भ इने भी आप अगर आपके पास इसका पोधा हो तो आप इने cuttings से grow कर सकते हो अभी जून और जुलाई में इनकी cuttings लगाई जाती है और ये भी पोधे इनके इसके बन्रे बनाए भी पोधे मिलते आप उने भी खरीच सकते हो नरसरी से ये देखे friends मैंने यहां से cut करके इनक cuttings मैंने लगा दी है तो आप भी इस मौनसों में इनकी cuttings जरूर लगाई है या फिर नरसरी से खरित के भी आप इने अपने garden में आड़ कर सकते हो नेक्स्टे फ्रेंट्स रजनी गंदा इनकी फूलों में बहुत ही ज़्यादा खुश्बू होती है और ये भी फूल भगव इनकी जो वल्प से मल्टिप्ला होते जाते हैं इसके कही सारा पौधे त्यार कर सकते हो यह देखे फ्रेंट्स इन में भी flowering start हो रही है नेक्स्ट है यह रसिंगा जिसे पारिजाद भी बोलते हैं इनकी फूलों को भगवान जी पर चढ़ाया जाता है और इनकी फूल रात बहुत ही सुन्दर होते तो इन्हें भी आप अपने गार्डन में जरूर एड़ करें नेक्स है फ्रेंड्स ये चमेली का प्लांट इन्हें भी आप इस मौनसुम में एड़ कर सकते हो अभी मौनसुम सीजन में रेनी सीजन में इसकी बहुत ही जादा इसमें फ्लावरिंग होत विसफिजन में बहुत एजी इसकी कटिंग लग जाती है तो इने भी आप इस विसमें घुषिण से ग्रो करें इनके पोदों को आप नर्सरी से लाके लगा सकते हो और यह जो देशी वाराइट्स के जो गुलाब होते हैं लाल कलर की उनमें बहुती बढ़िया खुश्बू होती है तो इने भी आप इस मौनसुन में अपने गार्डन में एड़ कर सकते हो नेक्स्ट है फ्रेंड्स मेरिगोल्ड जिसे गेंदा भी भोलते है या फिर जहेंडो भी तो फ्रेंड्स इसके भी फूलों को भगवान जी पर चड़ाया जाता है और इसकी मालाए भी मिलती है तो इने भी आप इस मौनसुन में जून और जूलाई के महने में इसे सीड्स से उगाया जाता है अगर आप इसकी सीड्लिंग अभी करते हो फ्रेंड्स तो इसके फ्लावर्स हमें सितंबर अक्टुमबर तक इसके फ्लावर्स हमें मिलने लगते हैं देखे फ्रेंड्स मैंन सिजन में इनके आप इने से भी ुगा सकते हो या फिर इनके कटिंग से भी आप इने grow कर सकते हुआ इनकी भीbak भगवान जी पर चड़ाया जाता है और ये इनकी भीक पूलों का योज पूझा पार्ट पर निया झाल eyelids को भग ourself सरे से लाकर अपने घर में लगा सकते हैं तो इने भी आप इस मौनसुम में जरूर एड़ करिए नेक्स्ट है कैना लिली जिसे वैजनती भी बोलते हैं इसके फ्लावर्स विश्णु भगवान को बहुत ही ज्यादा प्रिय है और इसमें ये यलोईश हलके से रेड कलर के इसम सकते हों सो फ्रेंड्स ये थी वो सारे फूलो वाले पौधे जिनकी फूल भगवान जी पर चढ़ाया जाते हैं तो इन्हें आप इस मौनसुम सीजन में जरूर अपने गार्डन में एड़ करिए और मेरा ये आज का वीडियो फ्रेंड्स आपको कैसा लगा तो मुझे कमें फ्रेंड्स करके जरूर बताईए और मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में और मेरा ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद बाइ फ्रेंड्स टेक क्यार